प्यारे बच्चों, एक और न्यूज है जिसको हम बात करेंगे दोस्तों, Marine Heatwave. आपने लैंड बेस्ड हीट वेव का तो समझा होगा ना, अरे जब गर्मियां आती हैं, अप्रैल मई का टाइम आता है, तो हम हीट वेव की बहुत सारी न्यूज आने लगती है कि भाई उत्तर भारत के अंदर में हीट वेव का कहर है ना, इतने लोग मरे, ऐसा हुआ ऐसा हुआ। दुनिया के अलग-अलग रीजन्स के अंदर में भी हीट वेव्स की हम बात करते हैं। हीट वेव का मतलब कुछ नहीं होता, हीट वेव का मतलब ये होता है heat wave, cold wave. Heat wave का मतलब क्या है कि जब सामान्य तापमान जो है आपका एक निश्चित उससे इंक्रीज हो जाता है, 5 से 6 डिग्री ज्यादा हो जाए कहीं का ना। जनरली ये उत्तर भारत के अंदर आती है, अप्रैल मई के अंदर में ये हीट वेव जो है इनका प्रकोप देखने को मिलता है। इससे बहुत सारी प्रॉब्लम आपको होती है, ठीक है। सीवियर केस के अंदर में डेथ भी हो जाती है, फैटेलिटी भी इससे हो जाती है। तो हमने sir land based heat wave का तो पढ़ा है, बट ये Marine Heatwave क्या है? देखो मराइन वर्ड से एक बात क्लियर है कि it is basically related to the marine. Marine का मतलब क्या है दोस्तों? समुद्र से संबंधित है। अब क्या समुद्र में भी हीट वेव आ रही है? हाँ, अब समुद्र में भी हीट वेव, समुद्र में हीट वेव आने का सिंपल और साफ शब्दों में अगर मैं बताऊं, इसका मतलब क्या है कि समुद्र का तापमान बढ़ रहा है, हीट जो है समुद्र का टेम्परेचर क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, टेम्परेचर समुद्र का बढ़ रहा है। ये सिंपल शब्दों में मतलब है किसका दोस्तों? ये सिंपल शब्दों में मतलब है आपका Marine Heatwave का। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण है दोस्तों हमारा बढ़ता तापमान, ठीक है, हमारी ग्रीन हाउस गैस, जिसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट हो रहा है, तो उसी की वजह से समुद्र का तापमान भी जो है लगातार बढ़ रहा है। इस समुद्र के तापमान बढ़ने के बहुत सारे दुष्प्रभाव जो है हमें देखने को मिल रहे हैं, जिनकी हम बात करेंगे। सर इसके पीछे और कारण क्या हो सकता है? एक कारण तो है दोस्तों हमारा बदलता पर्यावरण, बदलता जो है पर्यावरण, जो हमारी जलवायु है वो जो बदल रही है, क्लाइमेट चेंज जिस प्रकार से हो रहा है और जिस प्रकार से हमारा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हमने लेके आए हैं, उसकी वजह से जो हमने ग्रीन हाउस गैसेस को एनवायरनमेंट में रिलीज किया है वो प्रमुख कारण है जिसकी वजह से अगर मैं कहूँ तो ये सब कुछ हो रहा है, है ना। जो ग्लोबल वार्मिंग के कारण है उन्हीं कारणों से आपका जुड़ा हुआ है क्या, आपका Marine Heatwave. लेकिन इसमें कुछ और भी रीजंस हैं, मैं अगर आपको बताना चाहूं, जैसे एल नीनो एक कारण है, ठीक है, स्पेशली दक्षिण आपका जो हिंद महासागर है, ओशन है, इंडियन ओशन है, उसके अंदर में। साथ ही साथ में दोस्तों इसका रीजन हो सकता है ओशन करंट, समुद्री जल धाराएं, ये इसके कारण है। और कारण हो सकते हैं दोस्तों आपकी विंड, ये कारण और हैं जिसकी वजह से आपका जो मराइन टेम्परेचर है वो इंटेंसिफाई हो रहा है, वो ज्यादा बढ़ रहा है, उसका जो तापमान है बढ़ रहा है। अब समुद्र का तापमान बढ़ने से क्या होगा प्यारे बच्चों? जब मैंने आपको मराइन इकोसिस्टम पढ़ाया था, ठीक है, इकोलॉजी में पढ़ाया था, मुझे पक्का याद है, आपको जो है याद नहीं होगा, कोई बात नहीं, ठीक है, जो गुरुकुल 3.0 आएगा उसमें आप पढ़ लेना, या आप मेरे साथ कहां पर डिस्कस कर सकते हो इसको, गुरुकुल 3.0 में नहीं पढ़ना, आप मेरे साथ और भी कई जगह मैं पढ़ाऊंगा या पुरानी क्लासेस में पढ़ाऊंगा या आगे पढ़ाऊंगा, आप देख लेना।
मैंने आपको बताया था जो जीव समुद्र के अंदर में रहते हैं ना, उनमें हीट को सहन करने की क्षमता नहीं होती ज्यादा, ठीक है। इंडिया के अंदर या अगर मैं बात करूं अफ्रीका के अंदर में अगर हीट वेव हो, तापमान ज्यादा हो जाए तो हम सहन कर लेंगे, ठीक है। हमें आदत है अधिक तापमान भी सहन कर सकते हैं और हम कम तापमान भी सहन कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसी हीट वेव आ जाए कनाडा में, यूएसए के अंदर में, वहां के लोग सहन नहीं कर पाते, वो चटक जाते हैं, ठीक है, टिकट कट जाती है उनकी। क्यों? क्योंकि उनमें वो टॉलरेंस नहीं होती, है ना। इसी प्रकार जो हमारे समुद्री जीव हैं उनके अंदर में भी हीट को, ये टेम्परेचर के वेरिएशन को टॉलरेट करने की क्षमता बहुत कम होती है, ठीक है। They are not adaptive, very much adaptive to this climate, this temperature change. ऐसा रीजन क्या है सर इसका? इसके पीछे कोई कारण है? हाँ कारण है। हमें पता है समुद्र बेसिकली पानी है और पानी की जो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है, विशिष्ट उष्माधारिता, वो क्या होती है दोस्तों, बहुत ही ज्यादा होती है। इसीलिए पानी ना जल्दी से गर्म होता है और ना ही जल्दी से ठंडा होता है। इसीलिए जो समुद्र के अंदर जीव रहते हैं, ठीक है, उनकी टॉलरेंस लिमिट है नहीं, क्योंकि ना तो वो जल्दी से गर्म होता है पानी, ना जल्दी से ठंडा होता है, ठीक है। लेकिन अगर तापमान बढ़ने लगे तो समुद्री जीवों को ये बुरी तरीके से प्रभावित करेगा, मराइन बायोडाइवर्सिटी को प्रभावित करेगा, इससे कोरल ब्लीचिंग हो सकती है दोस्तों, ठीक है। बहुत नुकसान है इससे, फिशरीज का नुकसान है, मछलियां कम हो जाएंगी दोस्तों इससे, है ना। ये सब प्रभाव है किसके दोस्तों आपके इस प्रकार की अगर गतिविधि आगे बढ़ती है तो। भारत स्पेसिफिक में अगर इंडिया में बात करूं तो मैं, इंडिया में मानसून जो है ना दोस्तों, वो समुद्र के तापमान से बहुत क्लोजली एसोसिएटेड है हिंद महासागर के। और अगर समुद्री तापमान बदलता है तो दोस्तों भारत के अंदर में मानसून पर प्रभाव पड़ेगा। ऐसे इलाके जहां बारिश कम होती है, हो सकता है वहां सूखा पड़ना लग जाए, और जहां बारिश ज्यादा होती है वहां बाढ़ आने लग जाए। तो ये जो आपका क्लाइमेट के अंदर में जो, जो आपके मानसून के अंदर में जो आपका एडवर्सरी है, ये किससे ट्रिगर्ड हो सकती है? इस प्रकार की घटनाओं से ट्रिगर्ड हो सकती है। ये बात आपको समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे कमेंट बॉक्स के अंदर में, ठीक है। यार एक बात बता दूं मैं आपको, मैं बहुत मेहनत कर रहा हूं आपके साथ में, ठीक है। I am trying my level best, हर एक टॉपिक को इतने अच्छे से मैं एक्सप्लेन करने का प्रयास कर रहा हूं, ठीक है। और आपसे उम्मीद भी करता हूं कि आप उस चीज को अप्रिशिएट करें, सपोर्ट करें। वीडियो एक बार लाइक और शेयर आप करते हैं, मुझे पता है, उसके लिए मैं बहुत आभारी हूं आपका। लेकिन जिन बच्चों से जो नहीं करते उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार इसको शेयर करें, क्योंकि प्री मेंस सबके क्वेश्चन वगैरह सब आपको यहां पर मिल रहा है, ठीक है। एक बार जरूर इसको शेयर करें। Marine Heatwave का टॉपिक समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में ओके की रिपोर्ट चाहूंगा। And now let's have a discussion over it, ठीक है। देखो ये यहां पे आया हुआ है, द हिंदू के अंदर में आया हुआ है 8 तारीख को, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट था, marine heat wave rising around India से स्टडी। स्टडी ने बताया कि भैया भारत के अंदर में आपकी जो Marine Heatwaves हैं वो बढ़ रही हैं, ठीक है, वो इंक्रीज कर रही हैं। जीएस पेपर 3 से संबंधित है क्योंकि वहां पर हमें कंजर्वेशन, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन और डिग्रेडेशन को पढ़ना होता है, हमें एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट करना होता है। जीएस पेपर 3 के अंदर में स्पेशली दिया हुआ है, इकोलॉजी और बायोडाइवर्सिटी वहां पर है।
हमारे यहाँ पे एक स्टडी हुई है दोस्तों इंडियन ओशियन में, और वहां पे एक्सपर्ट का कहना है कि यहाँ पर Marine Heatwaves जो हैं वो लगातार बढ़ रही हैं। ठीक है, क्या हो रही है लगातार दोस्तों? बढ़ रही हैं। Marine Heatwave का मतलब क्या है दोस्तों? बेसिकली मैं आपको बता दूं, ये समुद्र के ऊपर बनती है और इनका अर्थ भी क्या है कि समुद्र का तापमान बढ़ना। Marine heat waves are nothing but the increase in the ocean temperature. इस स्टडी की कुछ मुख्य फाइंडिंग्स है, कुछ मुख्य बातों में बताया गया, जैसे कह रहा है कि जो वेस्टर्न इंडियन ओशियन है, पश्चिमी हिंद महासागर है दोस्तों, that experience a largest increase in the temperature. पश्चिमी हिंद महासागर में सबसे ज्यादा हमें तापमान जो है अधिक हुआ है। वहां पर अगर आप देखें तो डेढ़ डिग्री जो है वहां पर आप पिछले दशक में तापमान बढ़ा है। ठीक है, 1.5, जो है इवेंट पर डिकेड्स यहां पर बढ़ा है दोस्तों। Followed by the north bay of Bengal, उत्तरी बंगाल की खाड़ी में भी अगर आप देखोगे तो 0.5 इवेंट पर डिकेड यहां पर टेम्परेचर। ये इवेंट पर डिकेड कोई नहीं, समझने की जरूरत नहीं है। आप ये मान लो कि भारत के अंदर में, ठीक है, इंडियन ओशन के अंदर जो पश्चिमी हिंद महासागर है वहां सबसे ज्यादा तापमान बढ़ा है। साथ साथ में जो हमारी बंगाल की खाड़ी है उसमें भी आपका तापमान बढ़ रहा है, यानी कि अरब सागर के अंदर में बहुत ज्यादा तापमान बढ़ रहा है, टेम्परेचर रेज जो इंक्रीज है वो सबसे ज्यादा देखा गया है। और अगर हम बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भाग में देखें तो वहां पर भी तापमान जो है बढ़ा है। इसी को हम क्या कह रहे हैं दोस्तों, Marine Heatwave. साथ ही साथ यह भी बोला गया कि 1982 से लेकर 2018 तक की अगर हम बात करें तो पश्चिमी हिंद महासागर में यानी कि अरब सागर के आसपास हमें 66 ऐसे इवेंट देखने को मिले हैं जिसमें तापमान यूजुअल से ज्यादा देखने को मिला है। बंगाल की खाड़ी में ऐसे 94 बार हुआ है जब तापमान आपको क्या मिला है दोस्तों, अधिक देखने को मिला है। ये जो Marine Heatwave है पश्चिमी हिंद महासागर के अंदर में और बंगाल की खाड़ी में, इनसे जो भारत के अंदर में ड्राइंग कंडीशन है, जो सूखे की स्थिति है दोस्तों, वो लगातार बढ़ रही है। ठीक है, सेंट्रल इंडियन सब कॉन्टिनेंट जो भारत का बीच का हिस्सा है, ठीक है, मध्य भाग है, सेंट्रल सब कॉन्टिनेंट है, जो मध्य उपमहाद्वीपीय भाग है भारत का, उसके अंदर में लगातार जो आपका सूखे की सम-, समस्या है, शुष्कन की समस्या है, स्थिति जो है वो लगातार आपकी क्या हो रही है दोस्तों, बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है। ठीक है, साथ साथ आपको देखना पड़ेगा, ये कह रहा है कि सेंट्रल इंडियन सब कॉन्टिनेंट में तो क्या हो रहा है दोस्तों, ड्राइंग कंडीशन, सूखे की कंडीशन बढ़ रही है। साथ ही साथ ये कह रहा है कि significant increase in the rainfall over the south peninsula, दक्षिण के अंदर जो हिंद महासागर का, आ, सॉरी, जो आपका भारतीय उपमहाद्वीप का या भारतीय प्रायद्वीप का जो दक्षिणी हिस्सा है, केरल, तमिलनाडु, इनके अंदर में कह रहा है कि लगातार हमें देखने को मिला है कि यहां पर वर्षा बढ़ गई है। Increase over the southern peninsular India is response to the heat waves in the north bay of Bengal is increased. इनकी वजह से क्या हो गया प्यारे बच्चों, दक्षिण जो पेनिनसुला है भारत का, प्रायद्वीप भाग है, दक्षिणी भाग है, वहां पर अगर हम देखें तो वहां पर टेम्परेचर, वहां पर बारिश लगातार बढ़ रही है, ये हमें यहां से देखने को मिल रहा है। दूसरा कह रहा है कि these changes are in response to the modulation of the monsoon winds by the heat wave. ये क्यों हो रहा है दोस्तों? कह रहा है कि ये परिवर्तन जो है ना, ये हीट वेव द्वारा मानसूनी हवाओं के मॉड्यूल का जवाब है। मतलब जो हीट वेव्स आ रही हैं, ठीक है, उसकी वजह से हमारी मानसून विंड परिवर्तन हो रही है और उसकी वजह से हमारा जो मध्य भाग है हिंद भारत का, वहां पर अगर आप देखोगे तो वर्षा कम हो रही है, लेकिन जो दक्षिणी भाग है, केरल वाला जो हिस्सा है, ये इसमें बारिश जो है वो ज्यादा हो रही है। ये किसका प्रभाव है? ये माना जा रहा है कि हीट वेव का ही प्रभाव है, जिससे मानसूनी पवनें हमारी बदल रही हैं। क्लाइमेट मॉडल के अंदर में प्रोजेक्ट किया गया दोस्तों कि अगर इसी प्रकार से हीट वेव बढ़ती रही तो हमारा मानसून जो है उसके ऊपर बहुत बुरा प्रभाव पड़ सकता है। अभी बुरा प्रभाव सिर्फ नकारात्मक नहीं होता, मतलब ऐसा नहीं कि बारिश घट जाएगी। ऑब्वियस सी बात है, हम उत्तर भारत में रहते हैं, मध्य भारत में रहते हैं, पूर्वी भारत के अंदर रहते हैं, ठीक है। सो इन हिस्सों के अंदर में बारिश घटती है हमेशा, मानसून पे जब प्रभाव पड़ता है तो बारिश कम हो जाती है, लेकिन दक्षिणी भाग के अंदर में, भारत के दक्षिणी हिस्से में हमेशा मानसून की वजह से अगर मानसून पे प्रभाव पड़ता है तो वहां पर वर्षा का प्रभाव हमें क्या देखने को मिलता है, रेनफॉल इंक्रीज हो जाती है। तो ये चीज हमें समझनी पड़ेगी, ये चीज हमें ध्यान रखनी है यहां से। अच्छा, what are marine heat wave? Marine heat wave क्या होती है? सिंपल सी बात है दोस्तों, a period of extremely high temperature in the ocean. समुद्री हीट वेव, समुद्र में अत्यधिक उच्च तापमान की अवधि होना, उसको हम कहते हैं। इसके जो कॉमन ड्राइवर हैं, किसकी वजह से ये होता है दोस्तों, तो मैंने आपको बता दिया ओशियन करंट की वजह से होता है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा एरिया ऑफ वार्म वाटर, गर्म पानी का एरिया बिल्टअप हो गया कहीं पर, ठीक है, उससे होगा। और ये किसकी वजह से होता है दोस्तों? ये हाई टेम्परेचर की वजह से ही होता है। एयर सी हीट फ्लक्स, मतलब हवा से समुद्र के अंदर में हीट ट्रांसफर हो रही हो, है ना। And warming through the ocean surface, और समुद्र की जो सतह है वो भी क्या करती है, समुद्र को गर्म करती है। तो these are the important कारण जिसकी वजह से हीट वेव होती है। याद रखना दोस्तों, समुद्री हीट वेव आज तक, ठीक है, इसका जिक्र बहुत कम आया है, ठीक है। तो this can be asked in your prelims question examination, ठीक है, ये आपका मेंस के अंदर में भी आ सकता है, and even it can be asked in the geography optional as well, ठीक है, वहां पर भी इसके बारे में पूछा जा सकता है कि मराइन हीट वेव्स क्या होती हैं, what exactly is the marine heat wave, वहां पर भी इससे सवाल जो है आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो मराइन हीट वेव क्या होती है? समुद्र के अंदर में जब तापमान बढ़ने लगे, एक्सट्रीम टेम्परेचर का जो टाइम होता है उसको हम क्या कहते हैं, मराइन हीट वेव कहते हैं। इसके पीछे कारण बहुत सारे हैं दोस्तों। कारण क्या है? समुद्र के अंदर में तापमान बढ़ जाए, ठीक है, समुद्र के अंदर में जो आपकी हवा है उसकी वजह से हीट ट्रांसफर हो जाए, समुद्र के धरातल से तापमान आपका बढ़ जाए, ठीक है, बहुत सारे रीजंस हैं जिनकी वजह से होता है। अगर मैं बताऊं इसमें एल नीनो जैसे इवेंट्स हैं दोस्तों, वो भी क्या करते हैं, वो भी इसके अंदर में अपना रोल प्ले करते हैं। सर इंपैक्ट क्या होगा मराइन हीट वेव का, इसका जो है प्रभाव क्या पड़ेगा दोस्तों? ये जो आपका हीट वेव्स होती है इससे बहुत सारी घटनाएं होती हैं। These events are linked to the coral bleaching, ये बड़ा बड़ा इशू है। कोरल ब्लीचिंग क्या होती है अगर नहीं पता तो मेरी इकोलॉजी के लेक्चर में जाके देखिए। इनसे कोरल ब्लीचिंग होती है, इनसे आपका प्रवाल विरंजन होता है, हिंदी में बोलते हैं कोरल ब्लीचिंग को। समुद्री घास का विनाश होता है, सी ग्रास, समुद्र के अंदर में भी घास होती है भाई, उस पर बहुत सारे जीव डिपेंड करते हैं, उस घास का विनाश होने लगता है। इससे जो केल्प फॉरेस्ट है, समुद्र के अंदर में भी जंगल पाए जाते हैं, जिनको हम बेसिकली क्या बोलते हैं दोस्तों आपका, ठीक है, कोरल रीफ के अंदर ये एसोसिएट होते हैं, ठीक है, उनका बहुत बड़े उस पर विनाश होता है दोस्तों। और इससे फिशरी सेक्टर जो है हमारा वो भी प्रभावित हो सकता है, क्योंकि देखो अगर फाइटोप्लैंक्टन नहीं होंगे तो जू प्लैंक्टन नहीं होगा, और जू प्लैंक्टन नहीं है तो मछलियां क्या खाएंगी, तो मछलियां भी डिक्रीज, तो उससे हमारी इनकम भी प्रभावित हो सकती है। कह रहा कि स्टडी में शो किया गया है, ठीक है, एक इस स्टडी में बताया गया कि जो पिचासी परसेंट गल्फ ऑफ मन्नार कहाँ है, पहले तो इसको बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ गल्फ ऑफ मन्नार कहाँ है, लिखा हुआ है नियर तमिलनाडु कोस्ट, ठीक है, उसका पचासी परसेंट हिस्सा ब्लीच हो चुका है Marine Heatwave की वजह से। ये बताया गया कि Marine Heatwave आई थी मई 2020 के अंदर में, उसकी वजह से जो आपका गल्फ ऑफ मन्नार का पिचासी परसेंट हिस्सा है ना वो खराब हो चुका है, वो ब्लीच्ड हो चुका है। ये स्टडी की रिपोर्ट के अंदर में कहा गया, ये इसका इंपैक्ट है। यही नहीं दोस्तों, दुनिया की जो सबसे बड़ी कोरल रीफ है जिसका नाम है ग्रेट बैरियर रीफ, उसको भी इससे बहुत बुरा नुकसान पहुंचा था। कहां पर, कब दोस्तों, 2016 के अंदर में, ट्वेंटी सिक्सटीन के अंदर। Marine Heatwave जो है वो इकोनॉमिक लॉसेस भी देंगे आपको, ऑब्वियस सी बात है, है ना भाई। मछलियां नहीं होंगी तो फिर क्या होगा दोस्तों, मछलियां नहीं होंगी तो जो फिशरीज हैं उस सेक्टर को भी क्या होगा, बुरा प्रभाव पड़ेगा। ऐसे इवेंट्स जो है ना, it leads to the ocean acidification. इससे क्या होगा, समुद्र के अंदर में ओशियन एसिडिफिकेशन जो है वो भी आपका बढ़ेगा, और साथ ही साथ में जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है, जो पानी के अंदर में ऑक्सीजन घुली होती है, वो भी क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। सर ये कैसे? देखो जो गर्म पानी होता है ना उसमें ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करने की क्षमता कम होती है, और पानी जब गर्म होता है तो उसके अंदर में आपका जब गर्म पानी जो होता है ना उसके अंदर में जो आपका डिग्रेडेशन है वो बढ़ जाता है। पानी में अशुद्धियां होती हैं, पानी के अंदर जीव जंतु मरते हैं, ठीक है। वो समुद्र में जीव मर गया तो ऐसा थोड़ी ना कि उसका अंतिम संस्कार होगा, ठीक है, शमशान घाट में, या उसको कब्रिस्तान में लेके जाएंगे हम, वहां पे दफन दफन करेंगे। समुद्र में जो मर गया वो मर गया, नीचे गिर गया, अब उसका क्या होता है, डिग्रेडेशन होता है, बायोडिग्रेडेशन होता है उसका, है ना। तो जो समुद्र के अंदर जीव डिग्रेडेड डिग्रेड होते हैं, तो अगर पानी गर्म है तो उसके अंदर में बैक्टीरिया तेज हो जाता है और वो जल्दी जल्दी क्या करता है, डिग्रेड करता है। आप सोचो आपको तेज भगाए, आप तो एक नॉर्मल चलो, दूसरा आपको तेज भगाया जाए, ठीक है, तेज भगाएगा तो आपका सांस क्या होगा, तेज हो जाएगा, और जितना सांस तेज होगा उतनी ऑक्सीजन सब डिमांड आपकी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो इसीलिए जब भी पानी गर्म होता है तो बैक्टीरिया तेज काम करता है किसी चीज को गलाने सड़ाने के लिए, उसको ज्यादा ऑक्सीजन की जरूरत होती है, वो ज्यादा ऑक्सीजन डिप्लीट करता है पानी से, इसलिए पानी के अंदर में घुली हुई ऑक्सीजन की मात्रा भी क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है। ये कॉन्सेप्ट है बीओडी का, सीओडी का, डीओ का, जो मैंने आपको पढ़ाया हुआ इकोलॉजी के अंदर। I hope आप सब बच्चों ने पढ़ा होगा, ठीक है, मुझे पूरी पूरी उम्मीद है, पर नहीं पढ़ा तो पढ़ लेना, ठीक है, उम्मीद तोड़ भी देते हो तुम, मुझे पता है, ठीक है, नहीं पता तो आप सारे बच्चे एक बार क्या करोगे, जाके उसको पढ़ लोगे। Now let's see a question over it, इसके ऊपर एक सवाल देख लेंगे और कुछ और बातें देखते हैं। रिलेटेड सर्च में देखना, पहले रिलेटेड सर्च में मैंने क्या दिया आपको, BOD, biological oxygen demand, chemical oxygen demand, dissolve oxygen क्या होता है, साथ साथ में what is the ocean acidification, है ना, ये क्या होता है, समुद्री अम्लीयकरण क्या होता है, पढ़ाया हुआ टॉपिक है। कोरल रीफ क्या होता है और उनके टाइप कितने होते हैं, अलग अलग प्रकार की कोरल टीप, रीफ होती हैं।
एल नीनो क्या है और उसका प्रभाव क्या है। So these are the related search topic, इनको आपको देखना है, ठीक है, इनको आपको खुद से करना है। साथ ही साथ मैं बात करूं दोस्तों प्रीलिम्स के लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। देखो प्रीलिम्स के लिए जरूरी है, आपसे पूछा जा सकता है what is marine heat wave, ये समुद्री हीट वेव होती क्या है। आपसे पूछा जा सकता है कि बायोडायवर्सिटी पर इनका प्रभाव क्या पड़ता है, what is the impact on the biodiversity. आपसे पूछा जा सकता है कि दुनिया के अंदर में या इंडिया के अंदर में वो कौन से हिस्से हैं जहां कोरल रीफ पाई जाती है, जैसे गल्फ ऑफ मन्नार हो गया, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है। ऐसे भारत में और भी जगह हैं जहां पर कोरल रीफ का बड़ा हिस्सा पाया जाता है, आपको उनको आइडेंटिफाई करना है। और ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी जो है कोरल रीफ है दोस्तों, इसके बारे में भी आपको सारी चीजें पता होनी चाहिए, ठीक है। इसके बारे में भी क्या होना चाहिए, आपको सारी चीजें पता होनी चाहिए। So this is prelim specific. अब हम बात करेंगे मेंस के सव-, प्री के सवाल पे। देखो यूपीएससी का एक मॉडल क्वेश्चन मैं आपको बना देता हूं, बता देता हूं, ठीक है। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों आपको कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला है high ocean temperature leads to ocean acidification. कह रहा है कि अधिक तापमान का होना, ज्यादा तापमान का होना ओशियन एसिडिफिकेशन को बढ़ाता है, मतलब अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो इससे समुद्र का अम्लीयकरण भी बढ़ेगा। दूसरा कह रहा है कि high ocean temperature reduce the dissolve oxygen in the ocean water, कि जितना तापमान बढ़ेगा उतना ही जो डिसॉल्व ऑक्सीजन है, जो घुलित ऑक्सीजन है किसके अंदर में, आपका पानी के अंदर, समुद्र के अंदर में, वो क्या हो जाएगी दोस्तों, आपकी रिड्यूस हो जाएगी। दूसरा, तीसरा कह रहा है high temperature result in low biological oxygen demand, ठीक है, इसको बोलते हैं बीओडी, ठीक है। कह रहा है कि जितना तापमान ज्यादा होगा उसकी वजह से जो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है, मतलब समुद्र के अंदर में जो बैक्टीरिया की डिमांड है उसको डिग्रेड करने की, वो भी घट जाएगी, ऐसा कह रहा है। करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। अभी पढ़ा है मैंने, जितना पानी गर्म होगा बैक्टीरिया उतना तेज काम करेगा, उतनी ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ जाएगी, मतलब बीओडी बढ़ गया, तो ये सवाल ये गलत हो गया। हाँ, पहली चीज भी सही है और दूसरी चीज भी क्या है, सही है, अभी पढ़ा है मैंने। So in this case A is the correct answer. सही जवाब क्या हो गया मेरे बच्चों, ए। सही जवाब क्या होगा दोस्तों, ए। गुड गुड। हट, आधे ज्यादा झूठ ऐसे ही तुक्के मारते हो तुम यार, सारे सारे सब तुक्के मारते हो, सब तुक्के बिठाते हो तुम, <laughs> सारे के सारे तुम तुक्के बिठाते हो। झूठ बोल रहा हूं मैं <laughs> बताओ, ऐसा ही करते हो तुम लोग सारे। आगे बढ़ेंगे। सो करेक्ट स्टेटमेंट मैंने पूछी थी, आपने बता दी, A is the correct answer, है ना। अब एक सवाल मेंस का भी लेते हैं, जैसे मैंने बताया दोस्तों, इसके ऊपर कुछ पूछा गया नहीं है, अब तक आया नहीं है, अब तक हम हीट वेव के बारे में जानते हैं जो स्थल के ऊपर होती है। तो marine heat wave is again an important topic, ठीक है, चाहे वो जीएस पेपर 1 हो, ठीक है, जिसमें ज्योग्राफी पूछी जाती है, चाहे वो जीएस पेपर 3 हो, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया जीएस पेपर 1, जीएस पेपर 3, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट हो गया प्रीलिम्स के हिसाब से। और ये क्वेश्चन बन सकता है कहां पर दोस्तों, आपका ज्योग्राफी ऑप्शनल के अंदर में भी, है ना। सो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। अभी तो आपको आसान लगे क्योंकि मैंने पढ़ाया है, लेकिन हाँ इसी सवाल में आपको आगे जाके दिक्कतें भी आ सकती हैं, तो इसीलिए मैं आपसे कहूंगा कि इसको अच्छे से कर, पढ़ें और अच्छे से करें इसको, ठीक है। क्या हो रहा है कि what is marine heat wave, marine heat wave क्या होती है, discuss its driver and impact on the biodiversity. आपको बताना है कि इसका जैव विविधता के ऊपर, ठीक है, किस प्रकार से प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। कर लोगे? अरे करोगे कि नहीं करोगे? पक्का बताओ जल्दी से, पक्का बताओ, करोगे कि नहीं करोगे? करोगे तो मैं डिस्कस कर दूंगा, टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट हो जाओ, टाइमिंग बता दूंगा। अगर नहीं करोगे तो भी बता दो भाई, और करोगे तो ट्विटर पे ऊपर जाके आप मुझे क्या करोगे, इस पे टैग करोगे सारे के सारे बच्चे कि सर हमने किया है, आपको टैग भी कर रहे हैं हम। करोगे भाई? ठीक है, टॉपिक समझ में आ गया, सवाल अच्छा लगा, अगर मेहनत अच्छी लगी हो, मेरी मेहनत लगी हो कि हाँ भाई ठीक है सर मेहनत कर रहे हैं, तो गाइज एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे, क्या, वीडियो लाइक और शेयर करने की, ठीक है। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहाँ पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहाँ पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है 6 महीने, 1 साल, 2 साल, 3 साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है 1 साल, 2 साल और 3 साल का, ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित 10। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहाँ दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the 10% off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव you guys.